Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम एक कमेंट लेंगे जो कि अतुल अहीर जी ने पूछी है। काफ़ी इंटरेस्टिंग कमेंट है और काफ़ी लोगों के मन में ये क्वेश्चन चलता है, तो आज हम इसका फाइनली सॉल्यूशन करेंगे। इन्होंने पूछा है, सर अगर मेरा वन कॉइन अकाउंट है और कार परचेज़ के लिए मैं कूपन लेके मेरे दोस्त को कार लेने के लिए दे रहा हूँ तो वो TAX मुझ पे मुझे पे करना होगा या मेरे दोस्त को, कृपया सहायता कीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है कि इन्होंने अपनी आईडी से Coupon बाय किया, उसके बदले में अपने दोस्त को कार का पेमेंट करवाया। तो कार का जो पेमेंट आएगा वो जिसकी आईडी से Coupon लिया गया है या तो उनकी आईडी पे जाएगा, उनकी ही आईडी पे जाएगा। और अभी फ़िलहाल में ऐसा हो रहा है कि अगर आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो जिसके नाम से गाड़ी के कागज़ रहेंगे उसी के नाम से आपको वन इकोसिस्टम का आईडी से जो है Coupon परचेज़ करना होगा। तो ऐसी कंडीशन में जिसके नाम से Coupon बाय किया है उन्हें ही अपना ट्रांजैक्शन शो करना है, वो ही वन कॉइन का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो TAX भी उनको ही देना होगा। इससे पहले वाली जो कंडीशन थी कि आपने कॉइन से Coupon बाय किया और वो पैसा आपका लुकूपन मर्चेंट ने आपके शोरूम पर ट्रांसफ़र किया, तो उस कंडीशन तक तो आप सेफ थे। लेकिन अभी फ़िलहाल में क्या है कि आप अपनी ही आईडी से Coupon परचेज़ कर रहे हैं और आपकी ही आईडी पे वन का ट्रांजैक्शन हो रहा है और आपके ही अकाउंट में वन कॉइन का पैसा आ रहा है, चाहे वो ईएमआई के थ्रू आ रहा हो, चाहे वो वन टाइम पेमेंट आ रहा हो, लेकिन आपके ही ट्रांजैक्शन में पैसा आ रहा है। और जब आप अपना आईटीआर भर भरेंगे और आप वो जो तीन लाख रुपए या चार लाख रुपए जितना भी आपका पेमेंट है, जब आप उसको शो करेंगे तो आपको वो क्रिप्टो पेमेंट में ही शो करना होगा। और जब आप उसे क्रिप्टो पेमेंट में शो करेंगे तो आपको वहाँ पर तीस परसेंट TAX देना होगा और टीडीएस भी देना होगा। तो यही था इनकी कमेंट का आंसर। I hope आपको आंसर मिल गया होगा और आपके साथ साथ जो बाकी सभी लोग हैं जिनके मन में डाउट चल रहा है उन सभी को इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें।